नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल kseducationpoint, मैं kss Sharma. तो आज लेके आए दोस्तों बिहार आईटीआई पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल के दोस्तों क्रैश कोर्स फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं दोस्तों। अगर जो आप इस इस वीडियो का जो है PDF चाहिए दोस्तों, तो इस वीडियो वीडियो का जो है PDF आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएगा दोस्तों। तो वहाँ से आप जो आप जाके जो है PDF जो है डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो आज लेके आए दोस्तों क्लास नंबर थर्टी यानी जो है तीस। इसके पहले दोस्तों आपका जो है डेली हम जो है शाम शाम के शाम जो है क्लास लेकर आते हैं दोस्तों। तो जो है इसके पहले जो है उनतीस जो है ऑलरेडी यूट्यूब पर चढ़ा हुआ दोस्तों। तो आज लेकर आए दोस्तों आपका सब्जेक्ट लेकर आए हैं इतिहास यानी कि जो है हिस्ट्री लेकर आए दोस्तों। तो क्रैश कोर्स दोस्तों आपको जो है यूट्यूब पर पहली बार हम प्रोवाइड कर रहे हैं दोस्तों, आपको जो तीनों क्लास एक बार करवा रहे हैं। तो चलते दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन लेकर चलते हैं यूट्यूब पर। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके लिए लेके आए दोस्तों कि जो है गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर हुए थे, यानी कब हुआ था दोस्तों। तो बहुत ज़्यादा भीड़ है दोस्तों। अगर जो फिर दोस्तों मेरे चैनल पर सबसे पहले आप नए हैं दोस्तों तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए दोस्तों। तो हम लेके आए तो क्या दोस्तों आपको यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये है कि गांधी इरविन समझौता दोस्तों आपको कब हुआ था। तो बहुत ज़्यादा भीड़ है दोस्तों, जितना भी क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपको जो है वीडियो जो है जितना भी क्वेश्चन करवा दोस्तों आपको सारा क्वेश्चन जो है वी है। तो गांधी इरविन समझौता दोस्तों आपको कब हुआ था दोस्तों? गांधी इरविन समझौता दोस्तों आपका जो है ऑप्शन नंबर ए यानी जो है उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में दोस्तों आपका जो है गांधी इरविन समझौता हुआ था। फिर देखना है दो नंबर में कि जो है असहयोग आंदोलन जो है का प्रारंभ कब हुआ था? तो असहयोग आंदोलन का दोस्तों आपका जो प्रारंभ हुआ था आपके ऑप्शन नंबर ए यानी कि जो हो जाएगा उन्नीस सौ बीस में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों? तो उन्नीस सौ बीस में जो है आपको जो है असहयोग आंदोलन का प्रारंभ यानी कि जो है आरंभ हुआ था। फिर देखना है तीन नंबर में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे दोस्तों? तो यानी कि जो है डॉक्टर भारत के प्रथम जो है प्रधान सॉरी भारत के प्रथम जो है राष्ट्रपति थे दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, वो कहाँ के रहने वाले थे दोस्तों? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी जो बिहार राज्य के थे। कहाँ के दोस्तों? तो बिहार राज्य के रहने वाले थे। फिर देखना है चौथा नंबर में कि जयप्रकाश नारायण जी किस आंदोलन से संबंधित थे दोस्तों? यहाँ पर चार गो ऑप्शन दिया गया दोस्तों कि जो है ए में चंपारण आंदोलन और बी में असहयोग आंदोलन और सी में जो है वैदिक आंदोलन सत्याग्रह आंदोलन और डी में है भारत छोड़ो आंदोलन। तो इन चारों में से कौन से आंदोलन से संबंधित है दोस्तों आपका जो जयप्रकाश नारायण? तो चार के ऑप्शन नंबर होता है दोस्तों डी यानी जो है भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित थे। क्या थे दोस्तों? तो भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित थे। कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण थे। फिर देखना है पाँच नंबर में कि बिरसा मुंडा किस पक्ष में थे दोस्तों? तो बिरसा मुंडा दोस्तों वहाँ कि कहाँ से थे दोस्तों? तो बिरसा मुंडा कौन से राज्य थे? तो बिरसा मुंडा दोस्तों आपको पाँच के ऑप्शन नंबर होते दोस्तों ए यानी जो है झारखंड के थे। कौन से दोस्तों कहाँ के थे दोस्तों? तो बिरसा मुंडा कहाँ के थे? तो बिरसा मुंडा थे दोस्तों आपको जो है झारखंड के थे। फिर देखना छः नंबर में कि जो है अशोक के शासनकाल में जो है बौद्ध सभा किस नगर में जो है आयोजित की गई थी दोस्तों? तो अशोक जो है महान थे दोस्तों, अशोक महान थे तो उसके शासनकाल में दोस्तों बौद्ध सभा का जो है किस नगर नगर में जो है आयोजित किया गया था दोस्तों? छः के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों आपका बी यानी जो है पाटलिपुत्रा। कहाँ दोस्तों? तो पाटलिपुत्रा जो पड़ता है दोस्तों, पटना का जो पुराना नाम था पाटलिपुत्रा नाम दोस्तों। फिर देखना है आगे जो है सात नंबर में कि शुंग वंश के बाद जो है किस वंश ने जो है भारत पर जो है राज किया था दोस्तों? तो शुंग वंश था दोस्तों। उसके बाद जो है कौन सा जो है वंश जो है भारत पर राज किया था दोस्तों? यानी कि इसके पहले जो शुंग वंश के शुंग वंश था दोस्तों, इसके बाद जो है कौन सा भारत पर जो है वंश जो है यहाँ पर जो है राज किया था। तो सात के ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपका सी, यानी जो है कण्व वंश, यानी कि कण्व वंश के पहले कौन था शासन कर रहा था दोस्तों? तो कण्व वंश के पहले, पहले जो है शुंग वंश शासन कर रहा था। फिर देखना है आठ नंबर में जो है कुमार जो है संभव जो है कुमार संभव जो है महाकाव्य किस कवि ने लिखे थे दोस्तों? बहुत ज़्यादा भी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा भी है। कुमार संभव जो है महाकाव्य जो है किस कवि ने लिखा था? तो लिखा था दोस्तों आपके आठ आठ के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों डी, यानी कि जो है कालिदास लिखे थे। किसने लिखे थे? तो कुमार संभव जो है एक महाकाव्य लिखे थे दोस्तों। तो कौन लिखे थे? कालिदास लिखे थे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों वीडियो को इतना शेयर कीजिए दोस्तों, इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी स्टूडेंट जो है आपको जो बिहार आईटीआई पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल का जो है एक भी स्टूडेंट छूट ना पाए दोस्तों। तो हम आपके लिए इतना मेहनत करते दोस्तों कि मेरे लिए एक मेहनत एक कीजिए दोस्तों कि वीडियो को शेयर बहुत कीजिए दोस्तों, और जो है आप एक जो है लाइक कर दीजिए दोस्तों। वीडियो को आप देखते हैं दोस्तों, लेकिन जो मेरे वीडियो को लाइक नहीं करते दोस्तों। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट बार बार करते दोस्तों कि आप जो है मेरे वीडियो को शेयर जरूर करें। फिर देखना है नौ नंबर में कि जो है आपका जो है कौटिल्य के जो है अर्थशास्त्र जो है कौटिल्य के जो है अर्थशास्त्र के जो है किस पहलू पर का जो है प्रकाश डाला था? तो कटुल कौटिल्य जो थे अर्थशास्त्र के जो है वो जो कौन सा पहलू पर जो है प्रकाश डाले थे दोस्तों? तो नौ के ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि जो है राजनीतिक नीतियाँ का दोस्तों, तो राजनीतिक नीतियाँ पर जो है प्रकाश डाले थे। फिर देखना है दस में जो है तैमूर के आक्रमण के बाद जो है भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ था दोस्तों? यानी कि जो है तैमूर जो वंश था दोस्तों, तो तैमूर को जो है आक्रमण करने के बाद जो है भारत में कौन सा वंश का जो है स्थापित किया था? तो हो जाएगा दस के ऑप्शन नंबर दोस्तों बी, यानी कि सैयद वंश। कौन दोस्तों वंश था दोस्तों? सैयद वंश था। सैयद वंश के कौन पहले कौन था दोस्तों? तो तैमूर पर आक्रमण किया था, उसके बाद जो है सैयद वंश के यहाँ पर जो भारत में जो है स्थापित किया गया था। फिर देखना है ग्यारह नंबर में कि निम्नलिखित में से किस जो है सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक जो है गुलाम थे? तो निम्नलिखित जाने निम्नलिखित में कौन से कौन से सुल्तान थे जिसके दरबार में जो है सबसे अधिक जो गुलाम थे दोस्तों? तो ग्यारह के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों डी, यानी कि जो है फिरोज शाह तुगलक। कौन थे दोस्तों? तो फिरोज शाह तुगलक थे, जो कि जो है इनके पहले जो है इनके जो है अधिक जो है गुलाम रहते थे। तो कौन रहते थे दोस्तों? तो सुल्तान के जो है दरबार में सबसे अधिक गुलाम कौन रहते थे? तो वो थे फिरोज शाह तुगलक रहते थे। फिर देखना है बारह नंबर में कि निम्नलिखित में से किस जो है मुगल बादशाह ने जो है अंग्रेजों को जो है उनके व्यापार में मदद करने के लिए जो है वो एक महत्वपूर्ण पर जो है फरमान दिया था। तो कुछ ने दिए थे? तो बारह के ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपका बी, तो जो है फर्कुसियर दिए थे। कौन दिए थे? तो फर्कुसियर जो है दिए थे। सबसे ज़्यादा जो है आपको जो है मुगल बादशाह के जो है अंग्रेजों के जो है उनके व्यापार में से मदद करने के लिए जो महत्वपूर्ण जो फरमान दिए थे, किसने दिए थे? तो फर्कुसियर ने दिए थे। फिर देखना तेरह नंबर में कि निम्नलिखित में से जो किस सुल्तान ने जो है ने है जो बेरोजगारों को जो है रोजगार दिलवाया था, तो कौन से जो सुल्तान थे जो बेरोजगारों को जो है रोजगार दिलवाया था? तो दिलवाए थे दोस्तों आपका जो है तेरह के ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों सी, यानी कि जो है फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह ही एक ऐसा सुल्तान थे जो कि अपने समय में जो है बेरोजगारों को जो है रोजगार देने के जो है अपना जो है हिम्मत जुटाए थे।
फिर देखना है चौदह नंबर में कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो है किस उर्दू कवि ने देखा था। तो अठारह सौ जो विद्रोह का जो हुआ था दोस्तों, तो उसने किस कवि ने इसे देखा था दोस्तों? तो हो जाएगा आपको जो है चौदह के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों आपका चौदह के ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि जो है गालिब। किसने देखा था दोस्तों? तो गालिब ने देखे था, देखा था। फिर देखना है पंद्रह नंबर में, तो पंद्रह में देखें दोस्तों कि जो है निम्नलिखित में से कौन सा जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो है अंग्रेजों का जो है सबसे कट्टर दुश्मन था। तो बहुत ज़्यादा भी है दोस्तों, अगर जो आप मेरे यूट्यूब पर पहली बार दोस्तों सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए दोस्तों, और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों। तो इसमें देखिए दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा जो है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उसमें जो है अंग्रेजों का जो है सबसे कट्टर दुश्मन था। तो हो जाएगा आपको जो है पंद्रह के ऑप्शन नंबर दोस्तों ए, यानी कि जो है मौलवी जो है अहमदुल्ला शाह था। कौन था? तो जो है मौलवी अब्दुल्ला शाह थे, थे जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के जो है अंग्रेजों का अंग्रेजों के जो है सबसे जो है कट्टर दुश्मन थे। फिर देखना है आगे जो सोलह नंबर में कि पुर्तगाली जो है उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत कौन था? तो यानी कि पुर्तगाली जो है उपनिवेश का जो है प्रथम जो है वायसराय भारत कौन था दोस्तों? तो आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सोलह के दोस्तों हो जाएगा सी, यानी कि जो कौन थे? तो अल्मीडा थे। कौन थे? अल्मीडा थे। फिर देखना है सत्रह नंबर में कि इलाहाबाद की जो संधि के बाद जो है रॉबर्ट क्लाइव ने जो है मुर्शिदाबाद का उप दीवान किसे बनाया था? तो इलाहाबाद का जो संधि हुआ था दोस्तों, तो उसके बाद जो है रॉबर्ट क्लाइव ने जो है मुर्शिदाबाद का जो है उप दीवान किसे बनाया था दोस्तों? तो हो जाएगा सत्रह के ऑप्शन नंबर दोस्तों ए, सत्रह का ऑप्शन नंबर ए, यानी जो है मोहम्मद रजा खां। कौन था दोस्तों? तो मोहम्मद रजा था खां थे। कौन थे? तो मोहम्मद रजा खां थे। फिर देखना है जो है आपका अठारह नंबर में कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा जो है आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के जो है दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित हो गया था दोस्तों। तो कौन सा फौज हुआ था? तो आपको हो जाएगा, आपको हो दोस्तों अठारह के ऑप्शन नंबर दोस्तों बी, यानी कौन था? तो पील आयोग था। कौन था? तो पील आयोग था। फिर देखेंगे हम उन्नीस नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन था, कौन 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 सा जो है नेता कांग्रेस के जो है गरम दल से संबंधित थे। तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है यहाँ पर नेता थे दोस्तों जो जो कांग्रेस के जो है गरम दल से संबंधित थे? तो हो जाएगा उन्नीस के ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका ए। कौन था दोस्तों? यानी कि जो है अरविंद घोष थे। कौन थे? अरविंद घोष थे जो थे आपको जो है कांग्रेस नेता के गरम दल थे। कौन थे दोस्तों? तब जो है अरविंद घोष जो थे कांग्रेस के जो कांग्रेस के नेता थे जो कि गरम दल से संबंधित रखते थे। फिर देखना है बीस नंबर में एक जो है महावीर जैन की जो मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुआ था दोस्तों? तो यहाँ पर चार गो ऑप्शन दिया गया है। तो महावीर जी की जो मृत्यु हुआ था दोस्तों वो है कौन से नगर में हुआ था दोस्तों? तो महावीर जी की मृत्यु हुआ दोस्तों आपका जो है पावापुरी में। कहा दोस्तों? तो पावापुरी में पड़ता, पावापुरी कहाँ पड़ता है दोस्तों? तो पावापुरी जो है बिहार पड़ता, बिहार में पड़ता है दोस्तों, नालंदा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो जो कि नालंदा डिस्ट्रिक्ट से आपको जो दोस्तों तीन दो या तीन या चार किलोमीटर लगभग दूरी पड़ता है पावापुरी, वहाँ जो है महावीर जी का मृत्यु हुआ था। फिर देखना इक्कीस नंबर में एक जो है निम्नलिखित में से जो है किस निम्नलिखित में से जो है बिहार की कौन से जो है जिले में जो है जो है कुछ इलाकों के जो है पश्चिमी बंगाल को दिए गए थे। तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है बिहार कौन सा जिला जो है आपको जो है इलाकों को जो है पश्चिम बंगाल को जो है दे दिया गया था दोस्तों? तो हो जाएगा आपको जो है इक्कीस के ऑप्शन नंबर सी। क्या दोस्तों? तो सी हो जाएगा दोस्तों आपको जो है पूर्णिया और मनभूम। क्या दोस्तों? तो पूर्णिया और मनभूम को दे दिया गया था। फिर देखना है आपको जो है बाईस नंबर में कि गौतम बुद्ध को जो है एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ था। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दोस्तों है, बहुत ज़्यादा भी है दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, आपको जब वीडियो को पूरा देखिएगा सारा समझ में आ जाएगा। तो गौतम बुद्ध जो है, गौतम बुद्ध का जो है एक देवता को जो है स्थान दिया था दोस्तों, जो है कौन सा राजा जो है दिए थे? तो कौन दिए थे दोस्तों? आपको हो जाएगा बाईस के ऑप्शन नंबर दोस्तों बी, यानी कि दिए थे कनिष्क दिए थे। किसने दिए थे? तो कनिष्क ने दिए थे। कौन दिए थे दोस्तों? तो कनिष्क ने दिए थे। फिर देखना आगे देखना है दोस्तों, फिर देखना है दोस्तों तेईस में, तेईस में देखेंगे बोध गया में जो है महा जो है महाबोधि मंदिर बनाया गया था। तो जहाँ कहाँ दोस्तों, तो इसलिए क्या महाबोधि मंदिर बनाया दोस्तों, तो किसके याद में यानी कि किसके स्थान पर बनाया गया था दोस्तों? तो तेईस के ऑप्शन नंबर होता है दोस्तों बी, यानी जो है गौतम बुद्ध के जो है ज्ञान की प्राप्ति हुआ था, इसलिए जो है वहाँ पर जो है महाबोध गया में जो है महाबोधि मंदिर बनाया गया था। तो महाबोधि मंदिर इसलिए बनाया गया था दोस्तों कि गौतम बुद्ध का जो है ज्ञान की प्राप्ति जो है दोस्तों आपको जो है बोध गया में हुआ था, इसलिए वहाँ पर वहाँ जो है बोध गया में जो है महाबोधि मंदिर बनाया गया है। फिर देखना है चौबीस नंबर में कूका आंदोलन जो है, कूका आंदोलन जो है को जो है किसने संगठित किया था दोस्तों? तो कूका आंदोलन को जो है संगठित जो है किसने किया था? तो कूका आंदोलन को दोस्तों आपको जो चौबीस के ऑप्शन नंबर दोस्तों हो जाएगा सी जो है आपको जो है गुरु राम सिंह जो है किए थे। किसने दोस्तों? तो कूका आंदोलन का जो है संगठित किसने किया था? तो गुरु राम सिंह ने किए थे। फिर देखना पच्चीस नंबर में कि भारत संघ के भारत संघ के जो है संस्थापक कौन थे? तो भारत संघ के संस्थापक थे दोस्तों हो जाएगा पच्चीस के ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका डी। कौन थे? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। कौन थे दोस्तों? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे, जो कि जो है भारत संघ के संस्थापक थे। फिर देखना है छब्बीस नंबर में कि भारतीय जो है राष्ट्रीय कांग्रेस के जो है दूसरे अधिवेशन के जो है अध्यक्षता किसने किए थे? तो बहुत ज़्यादा भी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा भी आई है। देखिए क्वेश्चन जितना भी क्वेश्चन हम आपको करवा रहे दोस्तों बहुत ज़्यादा भी आए। तो जो भारतीय जो है राष्ट्रीय कांग्रेस के जो थे दोस्तों दूसरे अधिवेशन के जो है अध्यक्षता किसने किए थे दोस्तों? तो छब्बीस के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों आपका सी। कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। किसने किए थे? तो दादा भाई नौरोजी ने किए थे, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन के अध्यक्षता किए जो है अध्यक्षता किए थे। फिर देखना है सत्ताईस नंबर में कि बंगाल विभाजन हुआ था दोस्तों, यानी कि जो है बंगाल विभाजन कब हुआ था दोस्तों? तो बंगाल विभाजन हुआ था दोस्तों आपको है सत्ताईस की ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच में दोस्तों। कब हुआ था दोस्तों? सोलह अक्टूबर जो है उन्नीस सौ पाँच को जो है बंगाल विभाजन हुआ था। तो कब हुआ था दोस्तों? तो सोलह अक्टूबर जो है उन्नीस सौ पाँच को जो है बंगाल विभाजन हुआ था। फिर अट्ठाईस में देखेंगे कि राष्ट्रीय आंदोलन में जो है, राष्ट्रीय आंदोलन में जो है निम्न में से जो है किसको जो है नरम दलीय जो है के रूप के तौर पर जो है नहीं जाना जाता है। यानी दोस्तों आपका जो है ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों अट्ठाईस की ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों ए, यानी जो है बाल गंगाधर तिलक जो थे यहाँ पर जो है जो कि जो है नरम दलीय के तौर पर जो है नहीं जाने जाते थे, यानी जो है ये जो है गरम दल के नेता थे बाल गंगाधर तिलक। बाकी जो है यहाँ पर जो है एम जी रानाडे, दादा भाई नौरोजी और गोपाल कृष्ण गोखले थे, जो कि जो कि वो आप जो थे जो कि थे आपको जो है नरम दल के नेता थे। फिर देखना आगे देखना है उनतीस नंबर में जो दोस्तों कि जो है जनरल डायर को जो है किसने गोली मारा था? तो जनरल डायर के दोस्तों वो किसने जो है गोली मारा था जनरल डायर को? तो यहाँ पर चार को ऑप्शन दिया गया दोस्तों आपको जो है, एक में खुदीराम बोस, बी में भगत सिंह और सी में मदन जो है लाल ढींगरा और जो है डी में जो है आपको जो जगह उधम सिंह। तो चारों में से जो है कौन सा ऐसा व्यक्ति थे जो कि जनरल डायर को जो है गोली मार दिए थे? तो उनतीस के ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपका डी, यानी तो उधम सिंह थे। कौन थे? तो उधम सिंह थे जो कि जनरल डायर को गोली मारे थे। फिर देखना है तीस में जो है भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन का दोस्तों नेतृत्व जो है किसने किए थे? तो तीस के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों, यानी कि आपको यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों कि यानी इनमें से कोई नहीं, जो भारत का छोड़ो का आंदोलन का जो नेतृत्व किसने किसने किए थे? तो कोई नहीं किए थे। फिर देखना इकतीस नंबर में कि करो या मरो का मंत्र जो है किसने दिया था, यानी कि जो करो मरो, करो और मरो का जो नारा किसने दिया था दोस्तों? तो हो जाएगा इकतीस के ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो है महात्मा गांधी दिए थे। किसने दिए थे दोस्तों? तो जो है आपको जो है करो और मरो को जो है नारा किसने दिए थे? तो महात्मा गांधी जी ने दिए थे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों, बार बार जो है मेरे वीडियो को जो दोस्तों आप जो है जो है आप जो है शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी स्टूडेंट जो है जो है वंचित न रह पाए इस वीडियो से। जो भी स्टूडेंट जो है इस बिहार आईटीआई पर जो है पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल जो क्लास कर रहे हैं दोस्तों, जो है वो जो है वीडियो को शेयर करना ना भूले और दोस्तों के साथ इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी स्टूडेंट वंचित न रह पाए। फिर देखना है बत्तीस नंबर में एक जो है आज़ाद हिंद फौज की जो है स्थापना कहाँ की गई थी? तो आज़ाद हिंद फौज का स्थापना दोस्तों आपको जो है बत्तीस के ऑप्शन नंबर है दोस्तों सी, यानी जो है सिंगापुर में किया गया था। कहाँ किया गया था? तो जो है आज़ाद हिंद फौज का जो है स्थापना दोस्तों आपको जो है सिंगापुर में किया गया था। फिर देखना है तैंतीस नंबर में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को जो है फांसी कब दिया गया था दोस्तों? बहुत ज़्यादा भी दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा भी आई जो है भगत सिंह हो गए दोस्तों, आपको जो है राजगुरु हो गए और सुखदेव जो जो है तीनों को जो है फांसी दोस्तों एक ही बार पड़ा था दोस्तों, एक ही समय में पड़ा था दोस्तों। तो इन्हें जो है कब फांसी पड़ा था दोस्तों? तो हो जाएगा दोस्तों तैंतीस के ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों ए, यानी जो है तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को पड़ा था। कब पड़ा था दोस्तों? तो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को जो है भगत सिंह और जो है राजगुरु और सुखदेव को जो है फांसी की सजा पड़ा था। तो कब पड़ा था दोस्तों? तो इकतीस मार्च को उन्नीस सौ इकतीस को पड़ा था, सॉरी तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को पड़ा था। फिर देखना चौंतीस में जो है कैबिनेट जो है कैबिनेट मिशन के अध्यक्षता को जो दोस्तों कैबिनेट मिशन के अध्यक्षता को जो है किसके द्वारा की गई थी? तो कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता दोस्तों आपको किसके द्वारा की गई थी? तो चौंतीस के ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपका डी, यानी जो है सीपी लॉरेंस के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? सर जो है सर पी जो है लॉरेंस द्वारा किया गया था। तो देखिए दोस्तों आगे जो है पैंतीस नंबर दोस्तों आपको जो है इनकलाब जिंदाबाद का जो है नारा किसने दिए थे? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा दोस्तों आपके पैंतीस का ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों सी, यानी जो है भगत सिंह दिए थे। किसने दिए थे दोस्तों? तो भगत सिंह दिए थे, इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिए थे दोस्तों। फिर देखने आगे देखेंगे दोस्तों तो देखिए दोस्तों आगे हम लेके आए दोस्तों बिहार एक नज़र, इसलिए लेके आए दोस्तों कि बिहार से जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आपका जो है दे देता है दोस्तों। तो जो है वन लाइनर जो है पंद्रह क्वेश्चन जो है लास्ट में जो हम दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन जो है हम लेके आए दोस्तों, ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन लेकर आए दोस्तों, और जो है पंद्रह क्वेश्चन पैंतीस क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव लेकर आए दोस्तों, और पंद्रह क्वेश्चन जो है हम वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आए दोस्तों। तो आज लेके आए दोस्तों बिहार एक नज़र, यानी कि जो है बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन लेकर आए दोस्तों, क्योंकि बिहार जो है आई टी आई पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल जो एग्जाम लेके आप भरें दोस्तों, आपको उसके लिए जो है हम लेके आए दोस्तों, क्योंकि बिहार से भी क्वेश्चन देता है, तो इसलिए पूरा वीडियो देखिए दोस्तों, वीडियो अंत तक देखिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। देखना दोस्तों आपको जब पहला क्वेश्चन जो है बिहार में सर्वाधिक क्षेत्र में जो है बोए जाने वाला फसल कौन सा दोस्तों, तो आपको हो जाएगा धान, यानी कि जो है बिहार राज्य में जो है सबसे ज़्यादा जो है बोए जाने वाला फसल कौन है, तो धान हो जाएगा। फिर देखना उसी तरह जो है दो नंबर में कि बिहार की जो है जलवायु मानसूनी है और यहाँ जो है आर्द्र पर्वत जो है पर्णपाती वन पाए जाते हैं। फिर देखना तीन नंबर में कि बिहार राज्य का जो है सबसे पुराना उद्योग चीनी उद्योग है। कहाँ है दोस्तों, तो बिहार राज्य का जो है सबसे पुराना उद्योग कौन सा उद्योग है दोस्तों, तो वो चीनी उद्योग है। फिर देखना चार नंबर में कि जो है संविधान की धारा जो है एक सौ सत्तर के तहत जो है बिहार के जो है में जो है विधानसभा को जो है गठन किया गया था। देखिए दोस्तों तो बिहार का विधान गठन किया गया था, तो यानी कि कितने कितने धारा के तहत दोस्तों, तो आपको एक सौ सत्तर धारा के तहत जो है किया गया था, गठन किया गया था, जो, जो कि उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है स्वतंत्र भारत से अस्तित्व में आ गए थे। फिर देखना है छः नंबर में कि पटना उच्च न्यायालय की जो है स्थापना दोस्तों आपको जो है उन्नीस सौ सोलह में किया गया था, यानी जो है पटना उच्च न्यायालय की जो स्थापना दोस्तों आपको जो है कब किया गया था, तो उन्नीस सौ जो है सोलह में जो है पटना उच्च न्यायालय के स्थापना किया गया था। फिर देखना सात नंबर में जो है बिहार की जो है बोली को, को विद्वान ई एम पोस्टन की ने जो है बिहारी बोली कहा था, यानी कि जो है बिहार की बोली को किसने कहा था दोस्तों कि विद्वान कहा था, तो बोले थे इंजीनियर एम जो है फॉरेस्टन जो है बिहार बोली के जो कहा गया था। भी देखना है आठ नंबर में कि बिहार का विभाजन जो है किस वर्ष हुआ था दोस्तों, तो बिहार का विभाजन दोस्तों आपको जो है झारखंड से हुआ था दोस्तों, पंद्रह नवंबर दो हज़ार में हुआ था। कब हुआ दोस्तों, तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार को जो है बिहार झारखंड अलग हुए थे, यानी कि जो है बंटवारा हुआ था। फिर देखना है नौ नंबर में जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है बिहार का जो है देश जो है कौन सा स्थान है दोस्तों, तो यह हो जाएगा ग्यारहवां जो है, यानी कि जो क्षेत्रफल की दृष्टि से दोस्तों आपको जो है अट्ठाईस राज्य है हमारे देश में, जो है हमारे देश में जो भारत में दोस्तों अट्ठाईस राज्य में जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए दोस्तों तो बिहार केवा स्थान पर है, तो ग्यारहवां स्थान पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से, यानी कि जो है आपको दोस्तों भूमि की दृष्टि से। देखना है ग्यारह नंबर दस सॉरी दस नंबर में कि बिहार का जो है शहरी क्षेत्र कितना जो है वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है, तो हो जाएगा दोस्तों आपको जो है यहाँ पर जो है बिहार का जो शहरी क्षेत्र दोस्तों आपका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर एक हज़ार पंचानवे पॉइंट जो है जो है चार नाइन वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। फिर देखना है ग्यारह नंबर में कि बिहार का ग्रामीण क्षेत्र जो है कितना वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है दोस्तों, तो आपको हो जाएगा दोस्तों बानवे हज़ार दो सौ संतावन पॉइंट पाँच एक वर्ग किलोमीटर जो है जो है ग्रामीण क्षेत्र में फैला हुआ है।
फिर देखें बारह नंबर में कि बिहार की राज जो है राजभाषा क्या दोस्तों, तो बिहार की राजभाषा हो जाएगा आपका हिंदी। ठीक दोस्तों, उसी तरह देखेंगे जो तेरह नंबर में कि बिहार के जो वर्तमान राजधानी कहाँ है, पटना में है। और बिहार के गाँवों की संख्या दोस्तों कितना है, तो बिहार में जो है गाँव होता है दोस्तों यानी विलेज दोस्तों, तो विलेज की संख्या कितना दोस्तों, तो चौवालीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर जो है विलेज के लगभग विलेज है। फिर देखना है पंद्रह नंबर में कि वर्तमान में जो है बिहार में विधानसभा विधानसभा सदस्यों की संख्या कितना है दोस्तों, तो वर्तमान में जो है बिहार में विधानसभा के सदस्यों की संख्या दोस्तों दो कितना दोस्तों, तो दो सौ पैंतालीस है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, और वीडियो को इतना शेयर कीजिए दोस्तों, इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी जो है स्टूडेंट वंचित न रह पाए दोस्तों। तो वीडियो को इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि जो हम आपसे एक ही बार बार रिक्वेस्ट करते दोस्तों कि वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों, कि इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी स्टूडेंट जो है इससे वंचित न रह पाए दोस्तों। आप लोग वीडियो देखते हैं दोस्तों, बशर्ते जो है मेरे चैनल को जो आप सब्सक्राइब नहीं करते दोस्तों, सब्सक्राइब इसलिए कीजिए दोस्तों कि जो भी वीडियो हम आप तक चढ़ाएँ दोस्तों वो आप तक जो है नोटिफिकेशन चल जाए। तो दोस्तों अगला वीडियो हम मिलेंगे दोस्तों, तब तक चलते दोस्तों, जब तक चलते दोस्तों अगला वीडियो हम बात करेंगे दोस्तों, अगला वीडियो हम लेके आएंगे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।